हलो फ्रेंड्स मैं हूँ श्रद्धा आपके साथ एक फिर नहीं कहानी लेकर के दोस्तों आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं व्यू कर रहे हैं आपका बहुत बहुत थैंक्स आप इसी तरह इने स्टोरीज को देखते रहिए और कुछ इंप्रूव्मेंट चाहिए तो प्लीज प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें और लाइक करते रहें इसी तरीके से अपना योगदान देते रहिएगा आज की जो हमारी स्टोरी है उसका नाम है जितना राग उतना दुख एक दादा जी अ सामने वाला मकान भी उनका था जिसको बेचना था और उसको बेचने की बाद भी कई दिनों से चल रही थी अचानक दादा जी क्या देखते हैं अकबार पढ़ते पढ़ते सामने वाले घर में आग लग गए अब घर में आग देखते ही अकबार रखकर वो जोड़ जोड़ आया और बोला दादा जी आप क्यों खबरा रहे हो ये मकान तो आपके बेटे ने कल बेच दिया है आपको रुपे नहीं मिले क्या उसकी तो रजिस्ट्री भी हो गई है इतना सुनकर वो फिर से निशिंत हो गए और पूरी तरी से शान तभाव से बैट कर अकबार पढ़ने लगा है अभी सामने वाला मकान पूरी तरीके से जला नहीं था आग जल ही रही थी बुजी नहीं थी इतने में एक दूसरा व्यक्ति आया और दादा जी से बोलता है सामने मकान जल रहा है और आप अकबार पढ़ रहे हो तब दादा जी बोले अभी एक व्यक्ति ने बताय कि वह तो बेच दिया है अब किस बात की चंता तब दूसरा व्यक्ति बोला अरे दादा जी मैं तो गवाही के लिए ही गया था किन्तु हरताल होने के कारण कल रजिस्ट्री नहीं हो पाई और इतना सुनते ही वो फिर चलाने लग गए और दुखी होने लग गए पुना उसी स में उनका चलाना और दुखी होना शुरू हो गया तब ही उनका बेटा दोड़ता हुआ है और बोला दादा जी चिंता करने की कोई बात नहीं है मैं कल दूसरी जगे गया था और जाकर रजिस्ट्री करा ली थी यह पैसे समा लूँ अब तो दादा जी पूरी तरह निशिं हो चुके थे कि पैसे भी आ चुके हैं रजिस्ट्री हो चुकी अब सामने वाला जाने उसका मकान जले की कुछ भी हो ये एक छोटा सा दृष्टान तथा दोस्तों बहुत बड़े सिंधानतों को सरलता से समझा रहा है पर द्रव्य पर द्रव्य में है मतलब वस्तू जो है वो वस्तू में है मकान मकान में है क्योंकि वो सब जड़ है वह मेरा कैसे हो सकता है क्योंकि मैं तो कौन हूँ एक चैतन्य आत्मा हूँ वास्तव में वस्तू को मकान को हम अपना मानने लगे हैं इसलिए हमें दुख होता है वस्तू के प्रती जितना हमारा मोह है वो ही हमार उतना दुख पैदा करता है सच मुश तो ये सब क्या है मित्या जगत है जूटी दुनिया है जिसका ही हमें दुख है आज हम इसी में है कि ये मेरे हैं, मेरी वस्तु है मेरा घर है, मेरी चीज़े हैं मेरा परिवार है लेकिन जब हम मरते हैं ये सब क्या हमारे साथ जाता है ये सारा मेरा यहीं रह जाता है साथ में जाती है बस और सिर्फ और सिर्फ मैं चैतन्य आत्मा जिसके किये हुए अच्छे कर्म ही साथ में जाते हैं लेकिन हम क्या हुआ है पूरी तरीके से उस चैतन ने जोती बिंदु आत्मा को भूल चुके हैं हम याद रख रहे हैं शरीर को इस तर शरीर से जुड़ी हुई चीजों को उस व्यक्ति को, वस्तु को, वैभवों को दादा जी ने जब उस मकान में मोह था तो उनका नुकसान हो रहा था सोची आप कि सिच्वेशन वही सेम-टू सेम थी जब उनने ये सुना कि मेरा मगान जल रहा है तो वो बहुत दुखी हो रहे थे लेकिन वही मगान जब बिग गया था तो उसी परिस्तिती में उनको फिर दुख नहीं हो रहा था वही मकान वही जलने की स्थिति लिकिन तू मनाने का दुख हो रहा है या नहीं हो रहा है दोनों स्थितियों में अलग-अलग है जब मेरा है तो दुख हो रहा है जब तेरा है किसी और का हो गया तो दुख नहीं हो रहा है इसी प्रकार हमें सदा सुखी होना है तो सबसे पहले हमें वस्तूओं में जो मन उसको छोड़ दे, खुद की अंतरात्मा को पहचाने, बाहरी वस्तूओं में कुछ भी नहीं रखा है, क्योंकि वे ना तो सुख दूख रूप हैं, ना ही सुख दूख के कारण हैं, जो भी कारण हमने बनाए हैं, वो हमारे ही अंतरात्मा के कारण हमने बनाए हैं, क्योंकि ह हमने उसको अटाच कर रखा है, कि ये मेरी चीज़ है, मेरी वस्तू है, अब सोचिए, अगर मैं आपसे कभी पूछ हूँ, कि आप कौन है, तो आप क्या बताएंगे, कि मेरा नाम ये है, आप कभी बोलेंगे, कि मैं ये शरीर हूँ, कि आप नहीं बोलेंगे, ये मैं और मेरा, ये दो अलग अलग शब्द है, मेरा परिवार आप बोलते हैं, मैं परिवार हूँ नहीं बोलते हैं, मेरा घर है बोलते हैं, मैं घर हूँ नहीं बोलते हैं, आप मैं, मैं शरद्धा हूँ, तो आप इसको गहराई से सोचें और जितना हमने मेरे मेरे का जंजाल फैला रखा है उन सब जंजालों से दूर होकर अपनी अंतरात्मा को पहचाने अच्छे कर्म करें ताकि आप वो जो राग है वो जो दुख है जो हमको वस्तूओं को चीजों को दूर होने से होता है वो हमें ना हो यही मेरी आज की कहानी की सीखती ओम शन्ती